जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें Rakhi Sawant और आदिल खान दुरानी के लड़ाई के बीच में जो है कूद पड़े हैं Deepak dalal, Deepak kalal सॉरी। आपको बता दें Rakhi Sawant की वो पुरानी वीडियोस जिसे शेयर करके Deepak kalal ने ये कहा है कि Rakhi Sawant ने 1 करोड़ रुपए जो हैं ले लिए हैं और वापस नहीं दिए। जिस प्रकार से rakhisawant adilkhan durrani पर इल्जाम पर इल्जाम लगाई जा रही हैं और कह रही हैं कि मेरे पैसे, मेरी ज्वेलरी, माँ की जो निशानी थी, आखिरी निशानी, वो सब कुछ लेकर आदिल खान दुरानी जो है भाग गया और अपनी माँ को दे दिया। उसी प्रकार से Deepak kalal जो है लाइव आकर उन्होंने वीडियो शेयर किया और कहा है कि 1 करोड़ की अंगूठी जो कि शादी का वादा किया था Rakhi Sawant ने, उस वक्त मैंने पहनाया था Rakhi Sawant को और लाइव सुहागरात मनाने की बात जो है Rakhi Sawant ने की थी। और ये वीडियो भी देख सकते हैं, इस वीडियो के अंदर दोनों मना रहे हैं। Rakhi Sawant ने ऊपर जो है रजाई ली हुई है और Deepak kalal भी अपने बेडरूम में, दोनों अपने बेडरूम में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन आपको ये बताना चाहेंगे ये वीडियो जो है दरअसल पुरानी है, लेकिन दोनों की लड़ाई के बीच में इस वक्त जो है Deepak kalal ने बड़ा खुलासा किया है और वो यही खुलासा है कि लाइव सुहागरात मनाने के का वादा करके Rakhi Sawant ने मेरे से 1 करोड़ रुपया जो है ऐंठ लिया, जो कि इस वीडियो में पूरी तरह से अपनी मां के साथ बैठकर Deepak kalal ने मेंशन की है और अपनी मां को जो है टॉर्चर करते हुए भी नजर आए, जो कि हमेशा से मजाकिया अंदाज है। लेकिन इस वक्त सीरियस होकर पहली बार Deepak kalal ने जो है राज से पर्दा उठाया है। सुनिए किस प्रकार से आदिल और राखी के लड़ाई के बीच में Deepak kalal कूदे हैं और क्या कुछ 1 करोड़ रुपए की अंगूठी को लेकर कह डाली है बात। इस वीडियो में सब कुछ मेंशन है।
Rakhi Sawant, बहुत हो गया तेरा ये नाटक। और क्या बोली मैंने तो? वो जो 1 करोड़ रुपए तो ली, क्यों ली? तूने क्या बोली कि ये जो वेडिंग है उसके प्रिपरेशन के लिए तू वो 1 करोड़ ली, और वो जो 1.5 करोड़ की अंगूठी मैंने तुझे दी है।